नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Baba Farid university of health science के बीएससी नर्सिंग कोर्स की फर्स्ट राउंड काउंसलिंग का स्टार्ट हो चुकी है। तो आपको इसमें कॉलेज चॉइस फिल करना है, किस तरीके से आपको फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है और कौन एलिजिबल है इसके लिए इस वीडियो में आपको जानकारी मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और दोस्तों आपको बीएससी नर्सिंग के फर्स्ट राउंड काउंसलिंग के रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझे Comment बॉक्स में पूछ सकते हैं या मुझे Instagram में फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो दोस्तों ये नोटिस जारी किया गया है जिसमें आपको दिया गया है कि आपका जो बीएससी नर्सिंग और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग दोनों कोर्सेज़ के लिए सेशन 21-22 के लिए आपकी जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है। तो इसमें कौन एलिजिबल है? तो जिन्होंने टेन प्लस टू पास कर रखा है पंजाब से और डोमिसाइल पंजाब के, और जिन्होंने 50% से ज़्यादा स्कोर किया है एंट्रेंस एग्ज़ाम में, जो आपने PPMET का एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है, तो उनके अगर 50% से ज़्यादा मार्क्स हैं तो वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर किसी के 49.5 भी हैं तो वो पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। 50 या 50 से अबव जिनके मार्क्स हैं तो वही इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जो आपकी फर्स्ट राउंड काउंसलिंग की जो आपकी डेट है वो 1/9/2021 से 7/9/2021 तक चलेगी। मतलब कि आज से आप जो अपनी कॉलेज चॉइस है वो फिल कर सकते हैं इसमें कि आपको कौन सी कॉलेज लेनी है, तो वो प्रेफरेंस में आपको फिल करना होगा। इसी तरीके से अगर पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग की बात करें तो इसमें आपके अगर मिनिमम स्कोर की बात करें तो आपके जो आपने एंट्रेंस एग्जाम दिया है तो इसमें आपके होना चाहिए 35% से अबव आपके मार्क्स होने चाहिए आपके एंट्रेंस टेस्ट में। और एससी या बीसी अगर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके 30% मार्क्स से अबव होना चाहिए। इसमें आपका जो डेट दी गई है पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के लिए भी 1/9/2021 से 7/9/2021 के बीच की दी गई है। तो इसमें दोस्तों आपको अपनी जो चॉइस है, प्रेफरेंस और कॉलेज है, आप कोटा कौन सा है, कैटेगरी है, ये आपको इसमें फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में फिल करनी होगी। तो आपको ये किस तरीके से फिल करनी है, तो दोस्तों सबसे पहले आपको BFUHS की ऑफिशियल वेबसाइट पे आना। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है BFUHS dot A C dot in. तो जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आएगा। इस इंटरफेस में आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दिया गया है click here to fill choice for first round of counselling under PPMET 21 BSc nursing के लिए। तो इसी आपके बेसिस पे दोस्तों आपको अपनी जो प्रेफरेंस है वो फिल करनी है। तो जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो इस इंटरफेस में आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दिया गया है सीट डिस्ट्रीब्यूशन है, नोटिफिकेशन यहाँ दिया गया है आपको। और आप जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पे दोस्तों अपना जो यूज़र नेम है वो फिल करना है और अपना पासवर्ड है वो फिल करना है और फिर आपको अपनी डिटेल्स के साथ में लॉगिन कर लेना है। और बाकी की जो अगर यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कि आपको किस तरीके से अपनी चॉइस फिल करनी है और इम्पोर्टेंट नोटिस भी दिया गया है, तो इस इंस्ट्रक्शन वाली फाइल को आप अच्छे से ओपन करके इसको रीड कर सकते हैं।
तो आप इस तरीके से आप अपनी जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग है उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अपनी लॉगिन डिटेल्स फिल करने के बाद में आपको अपनी कॉलेज प्रेफरेंस फिल करनी है और ध्यान रखना है जिनके 50% से ज़्यादा मार्क्स एंट्रेंस टेस्ट में केवल वही इसमें फर्स्ट राउंड काउंसलिंग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। फिर आपका अलॉटमेंट लेटर जारी किया जाएगा और आपका अलॉटमेंट लेटर जारी होने के बाद में आपको फिजिकली आपको जो कॉलेज मिलेगा उसमें आपको रिपोर्टिंग करवानी होगी अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ में और अपनी फ़ीस के साथ में। तो जो फर्दर प्रोसेस होगी उसके रिगार्डिंग मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई भी डाउट कमेंट बॉक्स में पूछिए या मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। I hope दोस्तों ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।